आज हमने बनाया WMM टॉप अजीब ही तरीके से। देखो लाइफ में जो मैं बताता हूँ अलग अलग एक्सपीरियंसेस होते हैं कि मतलब अलग तरीके से थोड़ा बनाया है, उसको मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर क्या हुआ है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हमने बनाया है डब्ल्यू एम एम का वेट, WMM टॉप, तो उसका आपको दिखा रहे हैं, बनाने वाले हैं अजीब ही तरीके से। देखो लाइफ में जो मैं बताता हूँ अलग अलग एक्सपीरियंसेस होते हैं कि मतलब <clears throat> कहाँ पे कौन सा काम पड़ जाएगा, इसलिए हर अगर कोई कहता है कि हमें सब काम आते हैं तो वो फिर ज़्यादा हो जाता है। तो आज अलग तरीके से थोड़ा बनाया है, उसको मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर होती है डीएलसी, यहाँ पर होनी है डीएलसी, डब्ल्यू एम बन गया है। तो डीएलसी के जगह जगह पर नौ नौ मीटर पर दस दस मीटर पर जो भी इनका रेशियो है उसके साथ इनने ये कंक्रीट के ठिये लगा रखे हैं। डीएलसी मतलब इतने में ही होगी, दस सेंटी अप है, सौ एम एम का लेयर है। तो ये डब्ल्यू एम बनाना था। अब इनने सरियों का तो लेवल दिया नहीं, लेवल दिया था ये ठिया बना दिए। अब इनको दिखा दो पूरा बेड कि सौ एम एम डाउन है। तो वो जब चेक करा, वो दूसरे एक सुपरवाइजर साहब आए जो छुट्टी गए हुए थे, उनने चेक करा तो सारा अप था। तो अब भी वो सारा काटा है हमने। रोलर चल रहा है ये वाला, अभी बना है, ये हुआ है फाइनल। अब इस पर एक आध दिन में डीएलसी होगी तो डीएलसी वाला वीडियो भी हम आप लोगों को दिखाएंगे। तब तक मैं आपको आज का डब्ल्यू एम का वीडियो डालता हूँ।
तो ये है दोस्तों, हम इसे काट रहे हैं अपने उसी ट्रैक्टर ग्रेडर से, जिससे कि ये बना रहे हैं। ये बेड क्या था कि पहले का मैनुअली बना हुआ था दोस्तों, तो इस पर ठिये ये जो लगाए हैं लेवल के, इसमें कि उन ठियों के बराबर में डीएलसी होगी। तो इसको हम ये कटिंग करके निकाल रहे हैं। कटिंग आ गई थी इसमें पाँच पाँच सेंटी की, कहीं चार चार सेंटी की, तीन तीन, वो भी कॉम्पैक्टेड बेड में। तो वो भी इस वाले ही ग्रेडर से हमने सब कटिंग करी है। एक बार में तो नहीं हुई थी, कई बार में कटिंग हुई है, आप लोग देख सकते हो। और फिर कटिंग करके इसको हमने मटेरियल सब साइड किया था, क्योंकि ये पच्चीस नहीं पचास बाई पचास का है बेड, पचास मीटर लंबा पचास मीटर चौड़ा, तो ऐसे करके ये हाफ स्टेज है इसकी। आधा इसका हमने बना लिया था और आधे में फिर हमें मौका मिला है ये वीडियो बनाने का, तो फिर हम वीडियो बना रहे हैं उसी हिसाब से। तो ये हम कटिंग करके जो मटेरियल है वो निकाल रहे हैं बाहर। बाद में इस पर कटिंग करने के बाद में जो भी है चेक करेंगे एक बार, और चेक करने के बाद में इसमें हम फिर फिनिशिंग मारेंगे। और बाकी आप लोग देख सकते हो ये ग्रेडर हम ही चला रहे हैं और किस हिसाब से चल रहा है, कैसे करके बनाया जाता है। अब डब्ल्यू एम एम हो, जी एस बी हो या जो भी हो, टॉप के वेट जो होते हैं वो यही तरीका होता है। अब इसका नया तरीका क्या है? नया तरीका बस इतना ही है कि इसकी जो कटिंग करनी हो रही है वो जो इन्होंने ठिया लगा रखे हैं उसके सीमेंटेड कंक्रीट के, उसको देखते हुए कर रही है, मतलब करनी पड़ रही है। वैसे हमारी या अधिकतर ऑपरेटरों का क्या होता है कि सबकी आदत हुई होती है, जो सरिया पे लेवल होता है उसके हिसाब से बेड को मैच कर देने का। लेकिन अब ये थोड़ा सा अलग से हो गया था क्योंकि ठिया का उतना वो जजमेंट आ नहीं पाता है। सरिया वाला जो लेवल होता है टेप वेप लगा के जो भी होता है, तो उसका वो सबको या हमको भी उसका ही अंदाज़ा ज़्यादा होता है। लेकिन ये भी एक नया तरीका है बनाने का और बन रहा है, क्योंकि वेट तो दिख ही जाता है और एक दो बार चेक करने से ये पता भी चल जाता है कि कितना दिखेगा वो वाला। हालांकि ऐसा नहीं है कि हम पहली बार ये बना रहे हैं। जब हम इथोपिया में थे, अफ्रीका में, तो वहाँ पे ये वाला प्रोसेस ही था। वहाँ पे सरिया पे या वैसे कोई और तरीके से जो अपने यहाँ बनाते हैं उस हिसाब से नहीं बनवाया जाता था। वहाँ पे खूंटी गाड़ के होता था, जहाँ फिलिंग होती थी उतनी खूंटी बेड से ऊंची छोड़ दी जाती थी और जहाँ कटिंग होती थी तो उतना गड्ढा करके उस खूंटी को उसमें गाड़ दिया जाता था। और वही प्लास्टिक का या रेशम का जैसे होता है, वहाँ एक धागा आता था, वो उस खूंटी में बांध दिया जाता था। तो उस आधार पर तो उस वहाँ इथोपिया वाली यहाँ आने के बाद में यादें ताज़ा हो गई और वही फिर एक्सपीरियंस हो रहा है। और हमने कई वीडियो में बताया भी है कि बहुत जल्दी इसलिए नहीं सीख सकते ग्रेडर, क्योंकि ग्रेडर के बहुत काम होते हैं, अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग लोग मिलते हैं, अलग-अलग काम होते हैं। इसलिए हमने कहा था सारे काम सब ऑपरेटरों को नहीं आ सकते, वो एक्सपीरियंस की ही चीज़ है। जितने ज़्यादा दिन हो जाते हैं, जिस जिस हिसाब का काम मिलता जाता है तो उसी हिसाब से आप कर सकते हो। जब आपको कई तरीके के काम करने को मिलते हैं तो उसको फिर हम लोग एक्सपीरियंस बोलते हैं।
और उसमें जो पुराने होते हैं वो तो कर ही लेते हैं, नए जो ऑपरेटर होते हैं उनको थोड़ी सी घबराहट होती है, अरे यार हमने तो ऐसे बनाया है और यहाँ पे ये पता नहीं कौन से तरीके से करवा रहे हैं काम, तो वो थोड़े से झेपते हैं या उनको थोड़ा सा हेजिटेशन होती है। और जो पुराने लोग होते हैं उनके लिए तो कोई बात ही नहीं है, ना ही उनके लिए ये है। वीडियो भी हम नए लोगों के लिए ही बना रहे हैं और जो नए लोग हैं जो मतलब थोड़ा डरते हैं या उनमें थोड़ी सी एक कॉन्फिडेंस की कमी होती है, उनमें कॉन्फिडेंस लाने के लिए हम ये वीडियो बनाते हैं और थोड़ा सा सरल भाषा में उन लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं कि आप लगे रहो, कोई काम बड़ा होता नहीं है ग्रेडर में, चाहे कुछ किसी में। जो काम है मान लो जो कराया जा रहा है ग्रेडर से, और सामने वाले भी जो करवाते हैं वो भी समझ ही जाते हैं कि ये ऐसे नहीं, एक बार में नहीं होगा, दो बार में नहीं होगा, अरे दो तीन चार बार ट्राई करोगे तो हो ही जाएगा। क्योंकि जहाँ पे जो करवाता है होता है काम, उसको भी तो पता होती है सिचुएशन की कि क्या है क्या नहीं है, क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं क्या नहीं है। अब यहाँ पे एक ही प्रॉब्लम आई थी थोड़ी सी कि यहाँ पे जो कटिंग कर रहे हैं वो मटेरियल में अगर इसी में पानी डाल लिया जाता तो पानी अवेलेबल था नहीं इनके पास टैंकर, तो और ज़्यादा बढ़िया सा कट सकता था और सेग्रीगेशन नहीं आता। जो मटेरियल निकल रहा है उसमें सेग्रीगेशन हो गया है, उसमें शायद डस्ट हमें मिक्स करनी पड़ेगी बाद में। तो मटेरियल काट के निकाल रहे हैं। इसकी एक स्टेप हमारी जो पाँच मीटर की थी पट्टी, वो कंप्लीट कर दी थी, वो चेकिंग हो गई है। <clears throat> जिस पे कि रोलर चल रहा है, आप लोग देख सकते हो, उस पर रोलर चल रहा है, वो कंप्लीट है। उसके बगल में फिर पाँच पाँच मीटर की ये स्टेप बना रखी है। ये सात मीटर वाली है, कुछ पाँच की कुछ सात की, जिस हिसाब से अब उनका है वो अपना जो भी मानक है कि किस हिसाब से उन्होंने अपने ठिये लगाए हैं उस हिसाब से। तो बगल वाला तो कंप्लीट हो गया है और ये वाला हम कंप्लीट कर रहे हैं। जितना ही मटेरियल है सारा निकाल के बाहर करना पड़ रहा है। आ, अब ये आ गए हैं सुपरवाइजर जी और लेबर लोग हैं, ये लोग हमें धागा लगा के बता दे रहे हैं कि यहाँ पर कटिंग रह गई है या कटिंग हो गई है। फीलिंग तो इसमें कहीं भी नहीं आ रही है अब, क्योंकि कटिंग का ही वेट था तो कटिंग ही है और प्रॉपर ही कटी है। दूसरा छोटा ग्रेडर है तो छोटे ग्रेडर से अपेक्षाकृत कम ही कटता है, बड़े वाले से तो एक बार को ज़्यादा कटने के चांसेस रह जा रहे हैं। इससे थोड़ा सा फीलिंग आने का तो इस बेड में कोई मतलब नहीं रह गया है, खाली मटेरियल ही निकालना है। ये सारा मटेरियल निकाल निकाल के बाहर हमने हीप लगा दिया है। कैमरे को हमने एक जगह रख दिया है दोस्तों, यहाँ पे वीडियो बनाने की वो बन नहीं पा रही थी तो उसी हिसाब से।
किया है। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था कि यहाँ की कंडीशन क्या है क्या नहीं है। ये उन लोगों ने हमें बता दिया कि मतलब वेट पीछे मतलब सही हो गया है। धागा वही टी ए टू मतलब जो उन्होंने लगा रखे हैं कंक्रीट के, उस पर ही धागा लगा के बढ़िया करके, और सौ एम एम की वही डिप चेक कर रहे हैं ये, और ये बता दे रहे हैं हमें कि इसमें कटिंग नहीं रही, मतलब कटिंग हो गई है, जो भी जो स्कैरिफिकेशन हो गया है, जो मटेरियल लूज हो गया है, बस इसको ही निकाल दो, नीचे का जो कम्पैक्टेड है उसको छोड़ दो, बस फिनिशिंग मारो। तो इसमें पानी डालना डलवाना है, उसके बाद में फिनिशिंग मार देंगे और बेड कंप्लीट। तो एक तो दोस्तों होता है ये वाला तरीका बेड बनाने का, और बाकी जो जनरली अपने भारत में चलता है वो सरिया पे जो लेवल दे दिया जाता है रोडों का होता है। अब इसमें स्लोप भी दोस्तों है बहुत कम, इसमें पॉइंट सेवन परसेंट स्लोप है। बाकी मोस्टली जो भी रोड बनाते हैं हम लोग, रोडों का जो कैम्बर होता है वो 2.5 का या 2 का होता है, और ये है पॉइंट सेवन का, मतलब बहुत ही कम। इसमें एकदम से मतलब सेंस नहीं कर, कर सकते आप बिल्कुल पहली बार अगर इसमें चला रहे हो तो, क्योंकि आदत ऑपरेटरों की होती है थोड़ी सी मतलब कैम्बर लेके चलने की, और जब इतना कम कैम्बर होता है, एक फ्लैट टाइप का है बिल्कुल बेड, तो उस हिसाब से तैयार किया गया है और वही हम तैयार कर रहे हैं।
तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो हमारा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और कोई भी और जानकारी चाहिए या आ, कैसा और वीडियो मतलब देखना हो या और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो में अब तक बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलिएगा। Thank you very much.